Hello everyone, welcome back to my channel aspirants Udaan. So आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमने जो सीरीज़ स्टार्ट की है करंट अफेयर की, Dailycurrent Affairs की, होप सो आपको ये सीरीज़ जो है अच्छी लग रही हो। और प्लीज़ अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लगती है तो पहले हमारे वीडियो को लाइक करें और फिर वीडियो को शेयर भी करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो स्टार्ट करते हैं आज हम जून 21 का करंट अफेयर। किस देश ने तीसरे विमान वाहक पोत फूजियान को लॉन्च किया? तो फूजियान को लॉन्च किया मतलब ये तीसरा विमान विमान वाहक पोत है, तो मीन्स कि इससे पहले जो है दो और विमान वाहक पोत जो है लॉन्च हो चुके होंगे। तो अगर बात करते हैं पहले किसने लॉन्च किया, तो फूजियान, आपको नाम से इसका थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि ये थोड़ा चाइनीज़ या जापानीज़ नाम जो है लग रहा है। तो यहाँ पे जो आंसर है उसका है चाइना। चाइना ने जो है थर्ड अपना विमान वाहक पोत जो है लॉन्च कर दिया है। अगर बात करते हैं इनके हम दो और जो है वो कौन-कौन से थे, तो वो है हमारे जो फर्स्ट था हमारा उसका नाम है लिया ओ ओनिंग, लिया ओनिंग, जो कि लॉन्च किया था 2012 में, ठीक है। दूसरे की बात करेंगे, जो दूसरा है हमारा, सेकंड की जो बात करूंगी तो सेकंड है हमारा शेड शेडोंग। जो शेडोंग है ये हमारा सेकंड जो था चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया विमान वाहक पोत था, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि इसकी कब हुआ था तो 2019 में जो था लॉन्च किया गया था। बात करते हैं हम फूजियान की, तो फूजियान जो है पहले इसका नाम कहाँ से आया, तो चीनी प्रांत जो थे उनके नाम पर जो है ये विमान वाहक पोत जितने भी थे तीनों, इनके नाम इन्हीं पर पड़े थे। बात करती हूँ मैं कि चाइना, चाइना का टारगेट है पांच विमान वाहक पोत को लॉन्च करना, ठीक है, जिसमें कि तीन वो कर चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कि ये कहाँ से लॉन्च किया गया, तो शंघाई के जियांग शिपयार्ड द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया, वहाँ से ये लॉन्च किया गया। कहाँ से, तो शंघाई जो है वहाँ से लॉन्च किया गया। अगर मैं बात करूँगी इसके वेट की, तो इसका वेट जो है 80,000 लाख टन से भी अधिक है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ, अगर मैं बात करती हूँ इंडिया की, तो इंडिया का स्वदेशी विमान वाहक पोत कौन सा है, तो वो है हमारा आईएनएस विक्रांत। ये तो सबको पता ही होगा। मैं यहाँ पे बेशक करंट अफेयर करवा रही हूँ आपको वन लाइनर, बट मैं उसके साथ ही आपको जो है बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ जो कि आपके पेपर्स में से कोई भी क्वेश्चन बन जाए तो आप इजीली उसको जो है इजीली टैकल कर लें, ठीक है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा हमारा जो चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया विमान वाहक पोत है फ्यूजियन, ये रहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस कंपनी ने 2022 में सबसे मूल्यवान ब्रांड का खिताब बरकरार रखा? मीन्स मीन्स बरकरार रखा मतलब वो पिछले साल भी वही जो थे टॉप वन पे थे, तो इस बार भी कौन है? तो ये तो आपको सबको पता ही होगा कि कौन होगा, एप्पल होगा। क्यों? क्योंकि एप्पल ने 947 बिलियन अमेरिकन डॉलर के ब्रांड मूल्य के साथ पहले ट्रिलियन डॉलर ब्रांड जो है वो कौन बन गया? अगेन एप्पल बन गया है, ठीक है। पहला ट्रिलियन डॉलर जो ब्रांड है वो कौन सी कंपनी बन गई है? तो एप्पल बन गई है अगेन। अगर मैं बात करूँगी टॉप टेन की, तो टॉप टेन में जो है हम टॉप फोर की बात करते हैं, तो पहले में एप्पल, दूसरे में अमेज़न, तीसरे में गूगल और चौथे में माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। अगर मैं इंडिया की बात करती हूँ, सबसे पहले मैं इनके सीईओ की बात कर लेती हूँ, तो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं पेपर से वो भी आप ध्यान में रखें। अगर हम इनके सीईओ की बात करते हैं तो एप्पल के सीईओ कौन है? तो एप्पल के सीईओ हैं हमारे टिम कुक, ठीक है। और अमेज़ोन की बात करूँगी तो अमेज़ोन के हैं हमारे, पहले तो जेफ बेजोस थे, बट अब कौन है? अब चेंज हो गया, एंडी जेसी जो है हमारे, एंडी जेसी जो है हमारे, ये किसके हैं? तो ये रहे हमारे अमेज़ोन के। तीसरे हैं हमारे गूगल के, तो गूगल के जो है हमारे सुंदर पिचाई जो है, ये याद रखना है इनको जो है सुंदर पिचाई जो और माइक्रोसॉफ्ट के जो है हमारे सत्य नडेला, इन दोनों को क्या, इनको जो है पद्म भूषण से जो है सम्मानित किया गया है, ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम, तो अगर मैं बात करूँगी सबसे पहले कि अब आप बोलोगे कि ये तो वर्ल्ड की है, बट इंडिया की कौन सी है, और साथ में फेसबुक भी, फेसबुक हमेशा छाया रहता है, तो फेसबुक, अगर फेसबुक की बात करूँगी तो फेसबुक जो है एट्थ नंबर पर है, ठीक है। फेसबुक का अब नया नाम जो है मेटा है। बात करती हूँ मैं इंडिया की, तो इंडिया की जो टॉप हंड्रेड पे रही है वो चार कंपनी रही हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो फर्स्ट कंपनी है उसमें टी सी एस, दूसरी है एच डी एफ सी, तीसरी है इन्फोसिस और चौथी है हमारी एल आई सी। अगर मैं इनकी रैंकिंग की बात करती हूँ तो टी टी सी एस जो है फोर्टी सिक्स रैंक में है और हमारी जो एच डी एफ सी है वो सिक्सटी वन, इन्फोसिस जो है हमारी sixty four and L I C की बात करेंगे तो नाइन्टी टू रैंक है इनका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस हवाई अड्डे को 2022 के लिए विश्व में सर्वश्रेष्ठ के रूप में स्थान दिया गया है? तो कौन सा हवाई अड्डा है जो विश्व में बेस्ट एयरपोर्ट रहा है? तो इसका राइट आंसर है हमारा हम हमद एयरपोर्ट, ठीक है। हमद एयरपोर्ट जो है, पहले सबसे पहले ये है कहाँ पे? तो ये हमारे कतर के दोहा में है। कतर की कैपिटल क्या है? दोहा है, और ये जो एयरपोर्ट एयरपोर्ट है ये दोहा में है, ठीक है। तो इसको जो है सेकंड टाइम जो है बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड मिला 2022 में, ठीक है। बात करूंगी अब मैं ये जो बाकी एयरपोर्ट है इनके भी बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो है हानेडा, हानेडा एयरपोर्ट जो है हमारा, सबसे पहले बात करेंगे है कहाँ, इसको रैंक टू मिला है, ठीक है, इसको फर्स्ट मिला है, इसको रैंक टू मिला और इसको रैंक थर्ड मिला है। जो हनेडा एयरपोर्ट है ये है हमारा टोक्यो में, ठीक है, टोक्यो में हनेडा। नेक्स्ट है हमारा चांगी एयरपोर्ट, तो चांगी एयरपोर्ट जो है हमारी, ये जो है हमारा सिंगापुर में है, सिंगापुर में है हमारा, ठीक है। और छत्रपति शिवाजी, ये तो आपको पता ही होगा कहाँ पे, इंडिया में है, इंडिया में कहाँ पे, मुंबई में है, ठीक है। और ये रहा यहाँ पे हमारा जो हमद एयरपोर्ट है वो है, और देखने में कितना सुंदर है इसको, इसमें जो है हर टाइप की फैसिलिटी है, तो इसको जो है बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन है हमारा फोर्थ जो 2026 के फीफा कप की मेजबानी कौन सा देश नहीं करेगा। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा करो, नहीं करेगा। तो पहले बात करते हैं हम 2022 की जो फीफा अवार्ड है जो अभी होने हैं, फीफा कप जो है उसके बारे में बात करते हैं। तो 2022 के फीफा कहाँ पे होना है, तो वो होना है हमारा कतर दोहा में, ठीक है, कतर दोहा में जो है ये होना है हमारा 2022 के फीफा वर्ल्ड कप। सबसे पहले बात करूंगी वर्ल्ड कप फीफा का कितने साल बाद होता है, तो चार साल के बाद आता है, ठीक है। अभी 2022 में होगा, उसके बाद 2026 में होगा। तो अगर फीफा की बात करूंगी मैं यहाँ पे, अगर फीफा की बात करूंगी तो फीफा का international federation of association football, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। तो मतलब फीफा क्या है, फुटबॉल का चैंपियनशिप है, फुटबॉल की इंटरनेशनल। अब मैं बात करूंगी इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी, अब मैं ट्वेंटी फोर उसकी बात तो कर दी, ट्वेंटी टू में कहाँ पे होगा, ये होगा, हाँ ये इक्कीस नवंबर से होगा और अठारह दिसंबर तक चलेगा, मतलब अभी आएगा ये, ठीक है। अगर मैं बात छब्बीस की करती हूँ तो छब्बीस में कौन सा देश नहीं करेगा, अगर कतर हमारा जो है अभी कर रहा है, शिट कहाँ गया, कतर अभी कर रहा है, तो बाकी ये जो कंट्री है ये मिलकर नेक्स्ट जो है हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स में ये जो है इसकी मेजबानी करेंगे। अब ये जो है अमेरिका, मैक्सिक, मैक्सिक, मैक्सिको होना था यहाँ पे, मैक्सिको और कनाडा ये करेंगे। और ये जो तीनों कंट्री है इनकी जो, इनके अंदर जो इनकी जो सिटी है, जैसे अमेरिका की इलेवन सिटी, मैक्सिको की तीन सिटी और जो हमारी कनाडा की है ये इसकी दो टू सिटी है, वो इकट्ठे होके जो है मतलब कुछ वहाँ पे होंगे, कुछ खेल वहाँ पे होंगे, कुछ वहाँ पे होंगे, तो ऐसे तीनों मर्ज करके जो है ये इकट्ठे होके जो है दो हज़ार छब्बीस का फीफे, फीफा कप की मेजबानी करेंगे। और ये जो है फर्स्ट टाइम जो है इसमें फोर्टी एट टीम जो है पार्टिसिपेट करेंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर, अगर मैं बात करती हूँ, हाँ यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है हमारा कि जो आ, इसके हेड हैं फीफा के वो कौन है, तो जियानी इन्फेंटिनो जो है, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, जियानी इन्फेंटिनो। फेंटिनो जो है वो इसके जो है हेड है। और कब एस्टेब्लिश्ड हुआ था ये फीफा वर्ल्ड कप? तो ये हुआ था 1904 में, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर की बात करेंगे, ये भी इम्पोर्टेंट है कि फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो ज्यूरिक स्विट्ज़रलैंड में है, ठीक है, ज्यूरिक स्विट्ज़रलैंड में है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तो आपको पता ही होगा, आज 21 है, मतलब आज ही, आज के दिन ही योगा दिवस जो है मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? पर मैं सबसे पहले मैं बताऊँ कि योगा जो, जो योगा है ये कहाँ से ओरिजिनेट हुआ था। तो अकॉर्डिंग टू हिंदू माइथोलॉजी जो शिवा है वो इनके ओरिजिनेटर थे। किसके? इसके योग के। आपने सुना होगा कि शिवा को क्या बोलते हैं, इनका नाम है आदि योगी। आदि योगी, आदि का मतलब क्या हुआ? फर्स्ट, मतलब द फर्स्ट योगी, ठीक है, आदि योगी का मतलब हुआ। उनके बाद जो थे वो किसके, वो उनके जो शिष्य बने, मतलब वेदास में बोला गया कि जो सप्त ऋषि थे उनको किसने शिक्षा दी थी योग से, योग की, तो वो दी थी शिवा ने। शिवा उनके टीचर थे। अगर मैं यहाँ पे बात करूँगी और अगर हम बात करें कि अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस कब से मनाया गया, तो 2014 में क्या होता है कि यूएन, यूएन जनरल असेंबली की मीटिंग चली होती है, वहाँ पे जो है नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो आइडिया देते हैं योगा का, और 2015 से जो है योगा दिवस मनाया, मनाया जाने लगा। अगर मैं बात करूँ कि 18 जून की, तो ये सॉरी 20 जून की, तो 20 जून जो था पिछले लास्ट पिछले दिन जो क्या था उस दिन, तो रिफ्यूजी डे था उस दिन, ये भी याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम राम बहादुर राय की पुस्तक भारतीय संविधान अनकही कहानी का विमोचन किसने किया? तो इसका जो याद रखें कि राय बहादुर राम बहादुर राय की पुस्तक कौन सी थी? भारतीय संविधान अनकही कहानी। मतलब राय बहादुर का ये कहना है कि जो हम जो है आने वाली पीढ़ी जो है वो अपना इतिहास जो है, जो भी उन्होंने स्ट्रगल किया क्रांतिकारियों ने, वो सब जो है भूल रही है, तो उसको याद दिलाने के लिए, अपने संविधान को याद दिलाने के लिए, उसकी लोगों को उसकी छवि दिखाने के लिए जो है ये जो बुक, बुक जो है उन्होंने लिखी है। तो इस बुक का विमोचन की बात करेंगे तो किसने किया, तो वो किया गया नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, जो कि हमारे भारत के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूंगी मैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ओलंपिक चैंपियन नीरज चोपड़ा ने फिनलैंड में कोर्टेन खेलों में कौन सा पदक जीता? तो आपको पता ही है नीरज चोपड़ा को जो है गोल्डन बॉय बोलते हैं, और ये हमेशा कौन से कौन सा मेडल जीतते हैं, तो अक्सर टाइम जो है ये गोल्ड मेडल जीते हैं। तो अगेन इन्होंने फिनलैंड पे जो है ओलंपिक चैंपियनशिप में जो है गोल्ड मेडल जीता है। तो नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है जैवलिन थ्रो से, भाला फेंक से। ये मैंने आपको पीछे भी बताया, सात अगस्त को जो है भाला फेंक दिवस बनाया जाता है। और नीरज चोपड़ा कौन थे? तो नीरज चोपड़ा वो थे जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक में जो है एक इतिहास रचा था। उन्होंने 87.58 मीटर का भाला फेंका था, जिससे जो है उन्होंने इंडिया को जो है गोल्ड मेडल दिलवाया था। नेक्स्ट बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो ये रहे गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे वन लाइनर क्वेश्चन होंगे, जो कि हमारे HP से HP के क्वेश्चन होंगे। तो यहाँ पे बात करूँगी मैं श्रीखंड महादेव यात्रा 2022 दो साल बाद 11 जुलाई से शुरू होगी, जुलाई से शुरू होगी श्रीखंड महादेव की यात्रा। बात करूँगी श्रीखंड, तो श्रीखंड कहाँ पे है, तो ये सबको पता होगा कि श्रीखंड HP के कहाँ किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। इसकी यात्रा जो है दो सालों से नहीं हो रही थी, अगेन इसकी यात्रा जो है स्टार्ट की गई, स्टार्ट की जाएगी ग्यारह जुलाई से। नेक्स्ट क्वेश्चन है just kabaddi league, just kabaddi league की बोली में 2.90 लाख में बीके हिमाचल के दिवांशु दिल्ली दमदार से खेलेंगे। तो अभी हमारा 23 जून से हमारा जो है जस्ट कबड्डी लीग जो है स्टार्ट होने वाले हैं, जिसमें जो है दिल्ली और हरियाणा का मैच है, जिसमें कि हमारे हिमाचल के दिवांशु जो है दिल्ली की तरफ से खेलेंगे और ये टू, टू पॉइंट नाइन लाख के जो है बिके हैं। अगर बात करूँगी किस डिस्ट्रिक्ट से है, तो ये सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से है। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, वुमेन्स वेट लिफ्टिंग कृष्णा ने हिमाचल की झोली में डाला पहला पदक, जीता कांस्य। ठीक है, तो वेट लिफ्टिंग जो आजकल यहाँ पे I think Nagrota में जो था, इसकी जो है प्रतियोगिता जो थी वो चली हुई है। तो इसमें कृष्णा ने हिमाचल की झोली में डाला पहला पदक, कौन सा ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज मेडल जीता इन्होंने, कांस्य पदक जीता और साथ में इनको बारह हज़ार रुपये जो है वो भी इनको राशि प्रदान की गई। तो ये थे आज के हमारे क्वेश्चन। होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगे और आप चाहते हो कि हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखें तो प्लीज़ हमें मोटिवेट करने के लिए कमेंट भी करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you everyone.